नमस्कार साथियों, welcome आप सभी का। तो साथियों आज हम मैच कवर करेंगे वीवो pro kabaddi 2024 का 21वां मुकाबला, जो खेले जाने वाला है Haryana Steelers versus Dabang Delhi के बीच में। तो दोस्तों मुकाबला 28 अक्टूबर को खेले जाने वाला है, 8 बजे मुकाबला स्टार्ट होगा। तो दोस्तों आज के मैच की हमारी फाइनली ग्रैंड लीग टीम का क्या कॉम्बिनेशन होना चाहिए, कौन से खिलाड़ी को दोस्तों हम कैप्टनसी में लगा के चलें, कौन सा खिलाड़ी हमारी टीम में वॉइस कैप्टन देखने को मिलेगा, कितने ट्रंप कार्ड खिलाड़ी दोस्तों हमें हरियाणा स्टीलर्स की तरफ से देखने को मिल सकते हैं और कितने ट्रंप प्लेयर दोस्तों dabang delhi की टीम से लेके चल रहे हैं। इधर से दोस्तों आपको देखने को मिलेगा यहां से मोहम्मद राजे सादलू हरियाणा स्टीलर्स की तरफ से ऑलराउंडर ऑप्शन, जो कि दोस्तों कंटिन्यू मैचों में काफी बढ़िया परफॉर्मेंस करके गया है। और इसके साथ दोस्तों dabang delhi से आपको आसू मलिक और उसके साथ साथ नवीन एक्सप्रेस देखने को मिलेगा। तो कौन सा खिलाड़ी दोस्तों हमें रेडर में लेके चलना है, कौन से खिलाड़ी को हम ड्रॉप करके चल सकते हैं, कितने खिलाड़ी हमें डिफेंस में लेके चलने हैं, तो पूरी जानकारी दोस्तों आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाली है। वीडियो को दोस्तों कंप्लीट देखते चलना और अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फटाफट से दोस्तों वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना आने वाली लगातार अपडेट के लिए। और टेलीग्राम चैनल आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, जल्दी से दोस्तों टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना। इसके साथ साथ दोस्तों इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूलना, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है। बात करेंगे दोस्तों सबसे पहले पॉइंट टेबल के बारे में, और आज का जो मैच है दोस्तों काफी तगड़ा होने वाला है मिनी ग्रैंड लीग यूजर के लिए। तो पॉइंट टेबल के बारे में बात करें तो हरियाणा स्टीलर्स की टीम दोस्तों दो मुकाबले खेल के आ रही है, एक मुकाबला इस टीम ने विन किया है और एक मुकाबला दोस्तों हार के गई थी। वीवो pro kabaddi के पॉइंट टेबल में दोस्तों 10वें स्थान पे देखने को मिलेगी। और इसी के साथ dabang delhi के बारे में बात करें तो ये दोस्तों वीवो pro kabaddi के पॉइंट टेबल में चौथे स्थान पे देखने को मिलेगी। तीन मुकाबले इस टीम ने भी खेले हैं, दो मुकाबले दोस्तों ये टीम विन करके आ रही है, एक मुकाबला इस टीम ने हारा है। पहला मुकाबला दोस्तों इस टीम ने विन किया था, सेकंड मुकाबला हार के गई थी और तीसरा मुकाबला अभी रिसेंट में विन करके आ रही है। तो यहां से दोस्तों हरियाणा स्टीलर्स की बात करें तो दो मुकाबले इस टीम ने खेले हैं, एक मुकाबला विन किया था, एक मुकाबला हार के गई थी। तो आज के मैच में दोस्तों हरियाणा स्टीलर्स की टीम परफॉर्मेंस करती हुई नजर आ सकती है। उसी के साथ हेड टू हेड के बारे में बात कर लेते हैं तो हेड टू हेड के लास्ट के जो 14 मुकाबले पिछले सीजन खेले गए थे उन मैचों में दोस्तों 8 बार यहां से विनर बनी थी हरियाणा स्टीलर्स की टीम, 6 बार विनर बनी थी dabang delhi की टीम, 8 मुकाबले हार के गई थी dabang delhi की टीम और 6 मुकाबले दोस्तों हार के गई थी यहां से हरियाणा स्टीलर्स की टीम। इनका कोई भी मुकाबला दोस्तों टाई नहीं हुआ था। हाईएस्ट पॉइंट की बात करें तो हरियाणा स्टीलर्स ने दोस्तों 47 पॉइंट कवर किए थे, जो कि दोनों के हेड टू हेड में हाईएस्ट स्कोर है। और यहां से दोस्तों दबंग दिल्ली ने हाईएस्ट स्कोर 42 पॉइंट कवर किए थे। सबसे लोअर स्कोर की बात करें तो 24 पॉइंट निकाले थे दबंग दिल्ली की टीम ने और यहां से 21 पॉइंट दोस्तों सबसे लोअर स्कोर Haryana Steelers की टीम ने कवर किए थे। एक तरफ दोस्तों आपको डिफेंस में काफी अच्छे डिफेंस डिफेंडर देखने को मिल जाएंगे और एक तरफ दोस्तों काफी बढ़िया रेडर हैं। तो कौन से खिलाड़ी को हम सीवीसी में ट्राई करके चल सकते हैं हेड टू हेड में दोस्तों यहां से Haryana Steelers की टीम थोड़ी सी आपको स्ट्रॉन्ग टीम देखने को मिल जाएगी। बात कर लेते हैं दोस्तों Haryana Steelers की फाइनल स्टार्टिंग सेवन के बारे में कि इस टीम से दोस्तों हम कौन से खिलाड़ी को कैप्टन और वॉइस कैप्टनसी में ट्राई करके चल सकते हैं। यहां से दोस्तों राहुल सतपाल आपको राइट कॉर्नर पे देखने को मिलेगा और यहां से दोस्तों मोहम्मद राजेश सादलू ये आपको लेफ्ट कॉर्नर पे नजर आएगा जो कि ऑलराउंडर ऑप्शन में है। उसके साथ शिवम है, उसके साथ दोस्तों विनय है, ये दोनों आपके ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी हो सकते हैं। और मेन रेडर दोस्तों आपको नवीन देखने को मिलेगा जो कि सेंटर में नजर आएगा। तो बात करेंगे दोस्तों इनके प्लेयर परफॉर्मेंस के हिसाब से कि रिसेंट के मैचों में किस खिलाड़ी ने दोस्तों किस प्रकार का परफॉर्मेंस किया है। उसके बाद दोस्तों हम ग्रैंड लीग टीम का कॉम्बिनेशन बनाएंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों Haryana Steelers के फाइनली प्लेयर परफॉर्मेंस के हिसाब से। ऑलराउंडर ऑप्शन है यहां से नवीन, अभी तक दो ही मुकाबले इस खिलाड़ी ने खेले हैं, तीन टैकल निकाल चुका है, तीन रेड पॉइंट है, सैंतीस परसेंट सक्सेसफुल रेड कवर करता है। रिसेंट के मैच में दोस्तों ट्रम्प प्लेयर देखने को मिला था जिसमें दो रेड पॉइंट कवर किए थे, तीन टैकल कवर किए थे, एक बोनस कवर किया था। टोटल दोस्तों छह पॉइंट इस खिलाड़ी ने कवर किए थे। उसके बाद दोस्तों यहां से नेसामानी रिसेंट के मैच में फ्लॉप देखने को मिला है, दो मुकाबले इस खिलाड़ी ने अभी तक खेले हैं और कंटिन्यू दोस्तों फ्लॉप है, जीरो परसेंट दोस्तों सक्सेसफुल टैकल कवर करता है, डिफेंस में दोस्तों देखने को मिलेगा। और लगभग दोस्तों फाइनली स्टार्टिंग सेवन में ये खिलाड़ी आपको खेलते हुए नजर नहीं आएगा। उसी के साथ नंबर तीन का खिलाड़ी जो कि डिफेंडर है, ये भी दोस्तों कंटिन्यू फ्लॉप ही है। दोनों खिलाड़ी न्यू हैं और दोनों ने दो दो मुकाबले खेले हैं, बैक टू बैक दोस्तों ये खिलाड़ी फ्लॉप हैं। इनकी अपडेट मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा। अभी के लिए दोस्तों हम इन खिलाड़ियों को ड्रॉप करके चलेंगे। उसके बाद विनय जो कि रेडर है, रिसेंट वाले मैच में सात red point, तीन bonus point, total दस पॉइंट कवर किए थे। पच्चीस मुकाबले इस खिलाड़ी ने खेले हैं, एक सौ सतहत्तर रेड पॉइंट है, दो टैकल इसके पास है, उनचास परसेंट दोस्तों सक्सेसफुल रेड कवर करता है। विनय भी दोस्तों काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट खिलाड़ी होने वाला है रेडर में और इस खिलाड़ी को दोस्तों लेके चलना है। उसके बाद शिवम जो कि रेडर में नजर आएगा, रिसेंट वाले मैच में चार red point, zero tackle point, zero bonus point, total चार पॉइंट, पच्चीस मुकाबलों में एक सौ चौबीस रेड पॉइंट है, पांच टैकल इसके पास है और चौवन परसेंट दोस्तों सक्सेसफुल रेड पॉइंट कवर करता है। ये दोस्तों लो सिलेक्शन वाला खिलाड़ी है और ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी देखने को मिल सकता है। जैसा कि दोस्तों हमने पिछले मुकाबले में देखा था, कुछ उसी प्रकार से इस मैच में भी दोस्तों कॉम्बिनेशन बना के चलेंगे। उसके बाद राहुल सतपाल रिसेंट वाले मैच में तीन टैकल कवर करके आ रहा है, पच्चीस मुकाबलों में दोस्तों तीन रेड पॉइंट है, उन्यासी टैकल कवर कर चुका है, चौवन दोस्तों सक्सेसफुल टैकल कवर करता है। डिफेंस में दोस्तों Rahul Satpal unique captain voice captaincy में लेके चलना है। उसी के साथ फाइनल खिलाड़ी यहां से सादलू ऑलराउंडर ऑप्शन है। रिसेंट के मैच में दो tackle point, zero bonus point, total दो पॉइंट, छब्बीस मुकाबलों में सत्ताईस रेड पॉइंट है, 105 टैकल कवर कर चुका है, छप्पन परसेंट दोस्तों सक्सेसफुल टैकल कवर करता है। कैप्टन वॉइस कैप्टनसी में लेके चलना है और लगभग दोस्तों लेफ्ट कॉर्नर पे नजर आएगा, तीन से चार टैकल आज के मैच में कवर करके जाएगा। तो इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, सीवीसी में लेके चलना है। ये दोस्तों फाइनली आपको हरियाणा स्टीलर्स के फाइनली प्लेयर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएंगे। इसी के साथ दोस्तों सब्स्टिट्यूट वाले खिलाड़ियों की बात करें तो जयदीप दैया है जो कि दोस्तों खेलते हुए नजर आ सकता है। तेईस मैचों में अड़सठ टैकल इसके पास है, सैंतालीस परसेंट सक्सेसफुल टैकल कवर करता है। उसके साथ दोस्तों विशाल है, यहां से आपको शंकर मिश्रा देखने को मिल जाएगा, संजय है। तो इनमें से दोस्तों कोई भी खिलाड़ी अगर फाइनली स्टार्टिंग सेवन में खेलेगा वो अपडेट मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, फटाफट से दोस्तों ज्वाइन कर लेना। इसके साथ साथ वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना आने वाली लगातार अपडेट के लिए, और इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूलना। बात करेंगे दोस्तों सेकंड टीम के बारे में, दबंग दिल्ली की क्या स्टार्टिंग सेवन रहेगी, कौन से खिलाड़ी को दोस्तों हम सीवीसी में पिक करके चलें। तो यहां से दोस्तों दबंग दिल्ली के पास डिफेंस थोड़ा सा कमजोर है, जैसे कि आ, आशीष मलिक है लेफ्ट कॉर्नर पे नजर आएगा, योगेश दोस्तों आपको राइट कॉर्नर पे नजर आएगा, आशु मलिक जो कि राइट इन पे है, आशीष दोस्तों लेफ्ट इन पे है, विक्रांत है लेफ्ट कॉर्नर पे, नितिन पवार जो कि दोस्तों राइट कॉर्नर पे नजर आएगा, और नवीन कुमार जो कि आपको सेंटर में नजर आएगा, मेन रेडर है दबंग दिल्ली का। तो बात कर लेते हैं इनके फाइनली प्लेयर परफॉर्मेंस के हिसाब से। रिसेंट के मैच में दोस्तों नवीन कुमार ने काफी खतरनाक परफॉर्मेंस किया था, तेरह टैकल कवर किए थे, जीरो बोनस, दो सॉरी जीरो टैकल और तेरह रेड पॉइंट, दो बोनस, टोटल पंद्रह पॉइंट नौ मुकाबलों में इक्यानवे रेड कवर कर चुका है, एक टैकल इसके पास है, उनसठ परसेंट दोस्तों सक्सेसफुल रेड कवर करता है। पहले मैच में दोस्तों फ्लॉप था, सेकंड मैच में फ्लॉप था, तीसरे मैच में खतरनाक परफॉर्मेंस किया। उसके बाद दोस्तों नितिन पवार ऑलराउंडर ऑप्शन है, रिसेंट के मैच में दो टैकल कवर करके गया था, तेरह मैचों में अठारह टैकल इसके पास है, इकतीस परसेंट यहां से सक्सेसफुल टैकल कवर करता है। नितिन कुमार का हाई सिलेक्शन है, सॉरी नितिन पवार का लो सिलेक्शन है, लेके चल सकते हो, लेकिन नवीन कुमार का आपको हाई सिलेक्शन देखने को मिलेगा। उसके बाद दोस्तों विक्रांत रिसेंट के मैच में फ्लॉप है, इक्कीस मैचों में सत्ताईस टैकल इसके पास है, चौंतीस परसेंट सक्सेसफुल टैकल कवर करता है, अभी के लिए ड्रॉप करके चल सकते हो। उसके साथ दोस्तों यहां से आशु मलिक रिसेंट के मैच में खतरनाक परफॉर्मेंस किया, तेरह रेड पॉइंट, दो बोनस पॉइंट, टोटल 15 पॉइंट, 26 मैचों में 303 रेड पॉइंट है, चार टैकल इसके पास है, 60 परसेंट सक्सेसफुल रेड कवर करता है। तो यहां से दोस्तों आसू मलिक भी इंपॉर्टेंट प्लेयर होने वाला है। Grand league plus small league दोनों कॉम्बिनेशन में दोस्तों इस खिलाड़ी को लेके चलना है। नवीन कुमार प्लस में आसू मलिक दोनों खिलाड़ी दोस्तों रिसेंट के मैच में खतरनाक परफॉर्मेंस करके गए थे। डिफेंस ने दोस्तों इतना खास परफॉर्मेंस नहीं किया था, जैसे कि यहां पर डिफेंस में आशीष है जो कि रिसेंट के मैच में फ्लॉप था, उनतीस टैकल इसके पास है, तेईस रेड पॉइंट है, तिरपन परसेंट सक्सेसफुल टैकल कवर करता है। उसके बाद योगेश, ये दोस्तों इंपॉर्टेंट होगा, रिसेंट के मैच में एक टैकल, टोटल एक पॉइंट, छब्बीस मैचों में तीन रेड पॉइंट है, अस्सी टैकल पॉइंट है, सैंतालीस परसेंट सक्सेसफुल टैकल कवर करता है। तो यहां से दोस्तों योगेश को आपको लेके चलना है, ये खिलाड़ी इंपॉर्टेंट है। और सतपाल प्लस में योगेश दोनों दोस्तों आपकी टीम में इंपॉर्टेंट होंगे। एक आपको यहां से Haryana Steelers का डिफेंस देखने को मिलेगा और एक तरफ dabang delhi का। उसके साथ Ashish Malik allrounder option, recent के मैच में एक टैकल कवर किया था, तिरपन परसेंट सक्सेसफुल टैकल कवर करता है, पैंतालीस परसेंट दोस्तों सक्सेसफुल टैकल निकालता है। रिसेंट के मैच में यहां पर एक ही टैकल निकाला था, बाकी बाईस मैचों में तिरपन टैकल इसके पास है। ये दोस्तों फाइनली आपको dabang delhi के फाइनल प्लेयर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएंगे। अगर बात करें दोस्तों इनके सब्स्टिट्यूट वाले खिलाड़ियों के बारे में या फिर बेंच प्लेयरों के बारे में, टोटल दोस्तों छह खिलाड़ी हैं। रिंकू है, मोहित है, मोहम्मद बाबा है, विजेंदर है, गौरव है, उसके साथ संदीप देसवाल है। कोई भी खिलाड़ी यहां से स्टार्टिंग सेवन में खेलेगा वो अपडेट मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट से दोस्तों ज्वाइन कर लेना। इसके साथ साथ वीडियो को लाइक कर लेना। बात करेंगे फाइनली फैंटेसी टीम के बारे में। कैप्टनसी में दोस्तों आपको मोहम्मद राजेश सादलू देखने को मिलेगा दोनों टीमों में captain vice captain. Rahul Satpal को मैंने कैप्टनसी में ट्राई किया है, विनय को दोस्तों यहां पर मैंने यूनिक वाइस कैप्टन पिक किया है, नवीन कुमार, आसू मलिक, नितिन पवार, योगेश, यहां से दोस्तों नवीन है और आसू मलिक है, आशीष मलिक है, उसके साथ दोस्तों नवीन कुमार है, योगेश है। ये मैंने दो फाइनली ग्रैंड लीग टीम के कॉम्बिनेशन बनाए हैं। बाकी अपडेट दोस्तों मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा, नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, फटाफट से ज्वाइन कर लेना। इसके साथ साथ वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना आने वाली लगातार अपडेट के लिए। तो आज की वीडियो में दोस्तों बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।